हाई फ्रेंड्स, अगर आपको भी अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप पे ये Startup Repair का एरर आ रहा है और आप एरर लाइन भी देख सकते हैं, Startup Repair could not repair your PC. अगर ये एरर आपको बार बार फेस करने को मिल रहा है अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में, तो कैसे इसको फिक्स करेंगे उसके ऊपर ये पूरी वीडियो है। बेसिकली ये एरर तब आता है अगर आपकी कोई विंडोज़ की या फिर कोई स्टार्टअप फाइल करप्ट हो जाती है तो ये आपको एरर आ सकता है। तो उसको फिक्स करते हैं। तो सबसे पहले आपने क्लिक करना है एडवांस ऑप्शन पे, उसके बाद आपने क्लिक करना है ट्रबल शूट पे, उसके बाद आपने क्लिक करना है एडवांस ऑप्शन पे, और उसके बाद आपने क्लिक करना है कमांड प्रॉम्प्ट पे। कमांड प्रॉम्प्ट इस तरह ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको कुछ कमांड टाइप करनी है। तो सबसे पहली जो कमांड है chkdsk, इस कमांड से अगर आपके हार्ड डिस्क में कोई इशू होगा तो ये कमांड उसको फिक्स कर देगी। तो ये कमांड टाइप करके आपने एंटर प्रेस कर देना है। उसके बाद जो नेक्स्ट कमांड आपने टाइप करनी है वो है S F C space slash scan now. इस कमांड से क्या होगा, अगर आपकी कोई भी विंडोज़ की फाइल करप्ट हो गई होगी तो ये कमांड उसको रिप्लेस या रिपेयर कर देगी। ये कमांड टाइप करके आपने एंटर प्रेस कर देना है। उसके बाद जो नेक्स्ट कमांड आपने टाइप करनी है वो है जीपी अपडेट। इससे जो आपकी ग्रुप पॉलिसी होगी सिस्टम की वो अपडेट हो जाएगी। कमांड टाइप करके आपने एंटर प्रेस करना है। उसके बाद जो नेक्स्ट कमांड आपने टाइप करनी है वो है bootrec space slash fix M B R. एक एम बी आर की फाइल होती है, हम उसको फिक्स करेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट कमांड आपने टाइप करनी है bootrec space slash fix boot, enter press करेंगे। अब जो फाइनल कमांड आपने टाइप करनी है वो है bootrec space slash rebuild B C D, type करके आप एंटर प्रेस करेंगे। उसके बाद आपने इसको exit कर देना है। सिंपली आप exit टाइप कर दो, एंटर प्रेस कर दो, दैट्स इट। उसके बाद आपने सीधा कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और आपका जो सिस्टम है वो नॉर्मली बूट हो जाएगा, रीस्टार्ट होगा एक बार। तो आप देख सकते हैं जो मेरा सिस्टम है अब वो नॉर्मली बूट हो रहा है। जो एरर पहले मुझे आ रहा था अब वो एरर नहीं आ रहा है Startup Repair का। तो ये कुछ ट्रबल शूटिंग स्टेप है, इनको आप फॉलो कर सकते हैं और जो आपका इशू है वो सॉल्व हो जाएगा।